हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज और जैसा कि मैंने अभी आपको अपडेट दिया था कि एनएसटीआई चेन्नई और मुंबई की तरफ से जो नोटिस है फाइनल एडमिशन के लिए आ चुका है। इसी तर, इसी तरीके से जो जितने भी एनएसटीआई हैं उनकी तरफ से धीरे धीरे करके जो है नोटिस जारी हो रहा है। तो आप खुद वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं कि कोई नोटिस आया है कि नहीं। वैसे सब जगह ग्यारह तारीख से एडमिशन स्टार्ट हो रहे हैं, तो आप उसके लिए तैयार रहें। तो देखिए, आप लोग नीचे भी मैंने वीडियो बनाया था तो बहुत लोग कमेंट आ रहा था कि सर हैदराबाद का बता दीजिए, कानपुर का बता दीजिए, कोलकाता का बता दीजिए। तो देखिए, आप खुद चेक कर सकते हैं, आपको मेरे से या किसी से कहने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने जैसे आप मान लीजिए कानपुर का है, ठीक है, तो अभी आज हम लोग जिन जिन कॉलेज का नोटिस आ गया है, जैसे कि कानपुर हो गया, ठीक है, कोलकाता का भी नोटिस आ गया है, हैदराबाद का भी नोटिस आ गया है, तो जिन जिनका जिनका नोटिस आ गया उसके बारे में अभी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कानपुर, जैसे आपका कानपुर को आपको देखना है तो NSTI Kanpur आप गूगल पे सर्च करिए और सिंपली आपको आ जाना है नीचे। तो देखिए यहाँ पे कई आपको वेबसाइट मिल जाएंगी, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए एक वेबसाइट है, आपको दिख रही है कि NSTI Kanpur, यहाँ पे देखिए कि N S T I Kanpur dot O R G. तो इस तरह की वेबसाइट को आपको नहीं खोलना है, आपको ये वाली वेबसाइट देखिए, जैसे N S T I Kanpur dot D G T dot G O V dot in, ये जो वेबसाइट है इस तरह कोई वेबसाइट जो है उसको खोलना है। ये हमारी क्या होती है, ओरिजिनल वेबसाइट होती है। अब जैसे मान लीजिए कानपुर लिखा है, यहाँ पे आपको चेन्नई का चेक करना है, ठीक है, या मान लीजिए कोलकाता को चेक करना है, तो यहाँ पे क्या लिखा रहेगा, N S T I Kolkata dot D G T dot G O V dot in. इस तरीके से मैं यहाँ पे आपको जूम करके दिखा दे रहा हूँ कि यहाँ पे इस तरह की वेबसाइट आपको करना है। जैसे कोई मान लीजिए वुमेन्स कॉलेज है, जैसे आपको एनएसटीआई पटना का देखना है, पटना वुमेन्स कॉलेज है, तो एन एस टी I W लिखेंगे, फिर पटना लिखेंगे, फिर dot D G T dot G O V dot in. जिस भी कॉलेज के हैं आप अपने कॉलेज का इस तरीके से चेक कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए एनएसटीआई इलाहाबाद की मैं बात करूं तो आपको क्या लिखना है, N S T I W Allahabad, क्योंकि वुमेन्स कॉलेज है इलाहाबाद, जो एनएसटीआई है डब्लू का इलाहाबाद में, तो आपको लिखना है N S T I W Allahabad dot D G T dot G O V dot in. जो भी आपका कॉलेज है, जिन लोगों का अभी नोटिस नहीं आया है, वो सेम इसी तरीके से गूगल पे सर्च करेंगे और जब ये वाली वेबसाइट उनके सामने आ जाएगी तो इस पर क्लिक करके खोल लेंगे। तो आइए मैं इसको खोल लेता हूँ सबसे पहले, ठीक है। तो देखिए थोड़ा सा ध्यान से बने रहिएगा तो आपको सभी चीज़ें पता चल जाएंगी कि किस तरीके से आपको आगे प्रोसेस करना है। अब जब आप यहाँ पे नीचे आएंगे इस तरीके के, यहाँ पे जब आप नीचे आएंगे तो आपको एक सेक्शन मिलेगा व्हाट्स न्यू का, ठीक है। और अगर आपको ये सेक्शन नहीं मिलता है व्हाट्स न्यू का तो आपको फिर यहाँ पे ऊपर चले जाना है।
ऊपर देखिए यहाँ पे आपको क्या दिख रही है, तीन लाइनें जो दिख रही हैं। यहाँ पे देखिए तीन लाइनें दिख रही हैं, तो यहाँ पे तीन लाइन इस पर क्लिक कर देंगे। जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए नीचे आपको एक दिख रहा है ऑर्डर या नोटिस, सेम आपको इसी ऑर्डर या नोटिस वाले सेक्शन पे चेक कर दे, क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए आपको नीचे और खुल के आएगा, तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा एक सेक्शन व्हाट्स न्यू का, तो इस व्हाट्स न्यू वाले सेक्शन पे आप क्लिक कर देंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया व्हाट्स न्यू वाले सेक्शन पे। तो अब देखिए जब व्हाट्स न्यू पे मैंने क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे खुल के आ गया important notice for final CITS admission. तो ये मैंने जैसे कानपुर का खोला है, सेम यही प्रोसेस करके आप किसी भी एनएसटीआई का नोटिस आया है कि नहीं वो आप चेक कर सकते हैं खुद, आपको किसी वीडियो के नीचे कमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। तो आइए ना NSTI KANPUR के नोटिस में क्या लिखा हुआ है मैं उसको आपको रीड करके बता देता हूँ। देखिए यहाँ कानपुर का नोटिस है ये, यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थान कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय गोविंद नगर पोस्ट ऑफिस उद्योग नगर कानपुर। आठ तारीख का ये नोटिस है। सेम वही चीज़ें यहाँ पर भी लिखी हुई हैं। ग्यारह तारीख से आपका स्टार्ट हो रहा है, तो रेगुलर एडमिशन के लिए आप जो है ग्यारह तारीख से फाइनल एडमिशन के लिए आप जा सकते हैं। सभी डॉक्यूमेंट वगैरह सेम है जो मैंने आपको पहले भी बताए थे, जो एनएसटीआई देहरादून का नोटिस था, एनएसटीआई हल्द्वानी का नोटिस था, और भी जो पहले नोटिस आए सभी सर्टि चीज़ें वही है। जो आपने फीस जमा किया है काउंसलिंग का, टेंथ ट्वेल्थ जो भी आपके पास सर्टिफिकेट है, ITI का जो सर्टिफिकेट है, अगर आपके पास पास आउट नहीं है तो बोनाफाइड वगैरह, ठीक है, सभी चीज़ें जो भी आपका कास्ट सर्टिफिकेट है, मार्कशीट है, मेडिकल सर्टिफिकेट है, और साथ ही साथ यहाँ पे जो कोरोना की निगेटिव रिपोर्ट है वो यहाँ पे ले जानी है। जैसे कि जिसमें अगर नोटिस में नहीं भी लिखा है तो आप उसके चक्कर में मत पड़िएगा और अपना एक जांच करा के किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाके जाएंगे तो वहाँ पे जांच हो जाती है फ्री में, एक भी पैसा आपका नहीं लगता है। आप किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जो भी आपके पास हो आप जाके वहाँ पे जांच करा सकते हैं और एक से दो दिन के अंदर वहाँ पे आपकी रिपोर्ट आ जाती है। उस रिपोर्ट को आप ऑनलाइन भी निकाल सकते हैं या आप जाके हॉस्पिटल से लेके उस रिपोर्ट को लेके यहाँ पे जाएं। आरटीपीसीआर वाला कराइएगा, एक एंटीजन टेस्ट होता है जिससे 10 से 15 मिनट में पता चल जाता है, तो उसको तुरंत मत करा के चले आइएगा। एक आरटीपीसीआर टेस्ट होता है जिसकी रिपोर्ट आने में एक से दो दिन का समय लगता है और ये डाटा ऑनलाइन चढ़ता है और इसको ये लोग चेक भी कर सकते हैं। तो ये उससे आप बोलेंगे हॉस्पिटल वाले से कि हमको आरटीपीसीआर टेस्ट कराना है तो आपको करके दे देगा, ठीक है। और बाकी सभी चीज़ें वही हैं सेम कि अपना आरोग्य सेतु ऐप इंस्टॉल करें, सभी चीज़ें हैं, फेस मास्क लगा कर आएँ, जो भी आपका कोरोना से रिलेटेड है तो आप खुद ही समझदार हैं, समझ लीजिएगा। बाकी लिंक मैं इसका वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, नहीं तो आप खुद जैसे मैंने शुरू में प्रोसेस बताया आप जाके वहाँ से ही नोटिफिकेशन डाउनलोड करेंगे और उसको पढ़ेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे आपको इसका एक प्रिंट आउट निकलवा लेना है।
इन्होंने नीचे जो फॉर्म दिया हुआ है अभिभावक अनुमति पत्र का, और इस पे अपने जो है माताजी या पिताजी जो भी आपके होंगे सीनियर, उनका जो है यहाँ पे सिग्नेचर करा के इसको भी लेके जाना है। तो 11 तारीख को आपको कानपुर आना है। अब आइए हम लोग बात करते हैं NSTI Kolkata की। इसमें भी आपको सेम वही काम करना है। NSTI जो हावड़ा है, जिसे कोलकाता भी कहते हैं, उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। देखिए वही काम आपको करना है, N S T I Howrah dot D G T dot G O V dot in, इस तरीके से आप आ जाएंगे। और नीचे आप यहाँ पे आएंगे व्हाट्स न्यू वाले सेक्शन में, तो देखिए यहाँ पे एक सेक्शन है व्हाट्स न्यू का, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है notice for final admission of C I T S trainees of session 2020-2021। तो आइए इसको ओपन करते हैं और आपको आगे की चीज़ें बताते हैं। तो देखिए ये NSTI Kolkata का जो है नोटिस मैंने डाउनलोड कर लिया है। थोड़ा सा इसमें मुख्य मुख्य चीज़ें बता देता हूँ, क्योंकि इनका जो नोटिस है वो पूरा इंग्लिश में है, तो थोड़ा सा जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। NSTI Kolkata की 8 तारीख को ये भी नोटिस आया हुआ है। सबसे पहली बात, ये जो इन्होंने लिखा हुआ है पूरा ये हिंदी में इसका सार मैं बता देता हूँ कि कोविड नाइन्टीन की निगेटिव रिपोर्ट आपके लिए कंपलसरी है, इसके बिना आपको जो है घुसने नहीं दिया जाएगा। और दूसरी बात यह कि 15 दिन से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, यानी कि हाल ही में अगर आपने कराया है तो वही मान्य होगी, 15 दिन से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे लिखा है कि COVID nineteen report is mandatory, negative report यहाँ पे मैंडेटरी है। सबसे पहली बात आप ये समझ जाइए। दूसरी बात क्या है कि जो इन्होंने दिया हुआ है क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने हैं। सबसे पहले यहाँ पे पढ़ के मैं बता देता हूँ। यहाँ पे final admission notice of C I T S trainees for the session 2020-21। As per the instruction for D G T, the training for the C I T S batch 2020-21 will commence from 11 जनवरी। तो 11 जनवरी से आप यहाँ पे एडमिशन के लिए जा सकते हैं। फिर से कह रहा हूँ, परेशान ना होइए, अगर 11 जनवरी को नहीं पहुँच पाते हैं तो ऐसा नहीं है कि आपका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा, या आप 2 दिन 4 दिन 6 दिन के अंदर भी जाते हैं तो आपका एडमिशन होगा, तो उसके लिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए सेम वही चीज़ें, प्रोविजनल एडमिशन सर्टिफिकेट, यानी कि जब आपने प्रोविजनल एडमिशन कराया होगा तो आपको एक रिसीविंग मिली होगी ना, एडमिशन एक्नॉलेजमेंट मिला होगा, तो उसको लेके जाना है। Receipt of counselling fees, admit card. अब देखिए बहुत लोग परेशान हैं एडमिट कार्ड के लिए, तो देखिए मैं उसमें आपको कुछ नहीं बता सकता हूँ कि आप, आप ऐसा नहीं है कि आपका एडमिशन नहीं होगा, लेकिन यह है कि थोड़ा बहुत आपका परेशान तो होना ही पड़ेगा। और एडमिट कार्ड रहे तो उसको लेके ही जाइए, ठीक है, क्योंकि वो ज़रूरी होता है। लेकिन अब वहाँ पे क्या है कि कुछ लोगों ने उसका 2 प्रिंट आउट निकलवाया नहीं था, और जब एडमिट कार्ड वहाँ से जमा हो गया तो उनके पास उसका नहीं है। फिर भी आप जाइए सभी चीज़ें लेकर, ऐसा नहीं है कि एडमिट कार्ड के बिना आपका एडमिशन नहीं होगा, लेकिन प्रयास करिए कि मिल जाए। सभी मार्कशीट आपको ट्वेल्थ ट्वेल्थ वगैरह जो भी आपका टेक्निकल क्वालिफिकेशन है उसका, कास्ट सर्टिफिकेट अगर आपका अप्लीकेबल है तो उसके लिए, साथ ही साथ कोविड के साथ साथ फिजिकल फिटनेस यानी कि जो मेडिकल सर्टिफिकेट आपका किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल से बनता है वो भी चाहिए। Photo identity card of candidate यानी कि आधार कार्ड, पैन कार्ड कुछ भी आप ले सकते हैं। प्रूफ ऑफ डिसेबिलिटी यानी कि अगर आप पब्लिक जो है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं यानी कि फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट में आते हैं तो उसका सर्टिफिकेट। और अगर आपका अपीयरिंग है तो बोनाफाइड आपको यहाँ पे या कोई प्रूफ के तौर पर कि हमारा अपीयरिंग है, हम इस कॉलेज से कर रहे हैं, आपको उसको भी ले जाना पड़ेगा। बाकी सभी चीज़ें यहाँ पे मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप पढ़ लीजिएगा, कोई कुछ खास ज़रूरी नहीं है। सभी कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड जो गाइडलाइंस हैं वही सब यहाँ पे लिखी हुई हैं कि फेस मास्क लगा के आएंगे, सैनिटाइज़र लेके आएंगे, ठीक है, डिस्टेंस का ध्यान रखेंगे, सभी चीज़ें वो यहाँ पे लिखी हुई हैं। बस यहाँ पे कोलकाता वालों को ये ध्यान रखना, ये जो फिफ्थ नंबर वाला पॉइंट है आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे देखिए इन्होंने लिखा हुआ है कि limited hostel facility will be available, hostel will be allotted to the CITS trainees on FCFS यानी कि first come first serve basis in consideration with distance also. यानी कि पहली बात यह है कि डिस्टेंस देखा जाएगा कि एनएसटीआई से आपका डिस्टेंस कितना ज़्यादा है, जितना ज़्यादा डिस्टेंस रहेगा उतना ज़्यादा आपको हॉस्टल पहले मिलेगा, ठीक है। हॉस्टल आपको यानी कि हॉस्टल देने में आपको क्या मिलेगी, वरीयता मिलेगी आपको, और जो पहले जाएगा उसको पहले हॉस्टल मिलेगा। ये NSTI Kolkata ने लिख दिया है, ठीक है। तो आप जल्दी से जल्दी जाने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें, बाकी डाइनिंग प्लेट वगैरह, गिला, ग्लास वगैरह सब लेके जानी है अपना, अगर आप मेस में खाना चाहते हैं तो। नहीं भी लेके जाएंगे तो वहाँ पे दस बीस पचास रुपये का मिलेगा थाली, ले सकते हैं, उसके लिए इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बाकी सभी चीज़ें फीस वगैरह देखिए, इन्होंने ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट का जो फीस है वो एस सी एस टी के इक्वल रखा है, उन्नीस सौ रुपये हॉस्टल के साथ, और बिना हॉस्टल के छः सौ पचास रुपये। जबकि बात करें एन एस टी आई देहरादून और एन एस टी आई हल्द्वानी वगैरह की, तो उन्होंने जनरल ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट को जनरल के साथ रखा है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। S T, S C, S T, P H, E W S वालों की टोटल फीस उन्नीस सौ रुपये हॉस्टल के साथ, और ओ बी सी और जनरल वालों की टोटल फीस तैंतीस सौ रुपये हॉस्टल के साथ। बाकी इसमें से आपका जो एक हज़ार रुपये काउंसलिंग फीस है वो आपके यहाँ पे माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो बाकी ये जो कासन मनी वगैरह है ये सब भी आपको जमा करना पड़ेगा। तो टोटल यहाँ पे आपका एस सी, एस टी और ई डब्ल्यू एस वालों के लिए बाईस सौ पंचानवे रुपये हो जाएगा, और जनरल और ओ बी सी वालों के लिए छत्तीस सौ पंचानवे रुपये। तो चार हज़ार रुपये आप फीस फीस मान के चलिए, बाकी आप अपना खर्चा पानी लेके जाइएगा, ठीक है। तो बाकी लिंक इस वेबसाइट का मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से डाउनलोड करके इस पूरे नोटिफिकेशन को रीड कर लीजिएगा। जो भी आपकी ज़रूरत की चीज़ें होंगी उसको सभी चीज़ों को रख के ग्यारह तारीख को एडमिशन के लिए जाइएगा। अब हम लोग बात करते हैं NSTI Hyderabad की। तो जो हैदराबाद वाले हैं वो भी अपना देख लीजिए कि हैदराबाद का नोटिस है जो, वो भी देख लीजिए, ठीक है।
तो देखिए ये NSTI Hyderabad की वेबसाइट पर मैं आ गया हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं N S T I Hyderabad two dot D G T dot G O V dot in. इसी तरीके से आपको पता है हैदराबाद में दो एन एस टी आई हैं, तो पहले वाले का आप देखना चाहते हैं जो राम रतनपुर ऐसे कुछ करके है, ये विद्यानगर वाला है, और राम रतनपुर वाले का आपको देखना है तो आपको N S T I Hyderabad one dot D G T dot G V dot in है, उसके बाद देख सकते हैं आप। यहाँ पे व्हाट्स न्यू वाले सेक्शन में आएंगे तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है N S T I Vidyanagar institute will resume on ग्यारह एक दो हज़ार इक्कीस, all the C I T S training should be report on ग्यारह एक दो हज़ार इक्कीस। तो ग्यारह एक दो हज़ार इक्कीस को आप रिपोर्ट करिए और अपना एडमिशन ले लीजिए। और इनका नोटिस मैं डाउनलोड करने की कोशिश कर रहा था लेकिन वो डाउनलोड नहीं हो रहा है। बस यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है, इनकी तरफ से कोई नोटिस नहीं जारी किया गया है अलग से, क्योंकि डाउनलोड वो नहीं हो रहा है। बस यहाँ पे एक अपडेट दिया गया है। यहाँ पे जब देखिए आप फिर से आएंगे तो यहाँ पे वही अपडेट दिया हुआ है कि N S T I Vidyanagar institute will resume on ग्यारह एक दो हज़ार इक्कीस, all the C I T S training should be report on ग्यारह एक दो हज़ार इक्कीस। तो देखिए मैं आपसे ये कहता हूँ कि अगर आपके कॉलेज से नोटिस आया हो या ना आया हो, आप एक दो दिन का इंतज़ार और कर लीजिए, और नोटिस नहीं आता है किसी भी कॉलेज का तो आप अपना बोरिया वस्त्र उठाइए और चल दीजिए एडमिशन के लिए, क्योंकि डीजीटी तरफ से गाइडलाइन आ गया है तो वो आपको एडमिशन से मना नहीं कर सकते। हालांकि क्लासेस चलाना ना चलाना वो वहाँ का एन एस टी I decide करेगा, लेकिन अगर आप वहाँ ग्यारह तारीख के बाद पहुँच जाते हैं, चाहे नोटिस आए चाहे ना आए, तो आपका एडमिशन हो जाएगा। तो बाकी देखिए इस तरह के वीडियोस बनाना नहीं चाहता मैं, लेकिन यह है कि बहुत लोगों को जानकारी नहीं है कि वेबसाइट है, कैसे देखें, किस तरह से चेक करें, तो मैंने आपको प्रॉपर प्रोसीजर भी बता दिया, क्योंकि सभी एन एस टी आई का वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं है। क्योंकि मान लीजिए कल किसी एन एस टी आई का वीडियो आ रहा है, आज किसी एन एस टी आई का वीडियो आ रहा है, तो किसी भी चैनल के लिए उस वीडियो को बनाना जो है पॉसिबल नहीं है। तो जो मैंने आपको शुरू में प्रोसीजर बताया उसी तरीके से आप किसी भी एन एस टी आई में आपका एडमिशन हुआ हो, आप उसके नोटिस को देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।